आप सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं laddu gopal की एक satya ghatna। तो ये satya ghatna है वृंदावन की एक मैया की और उनकी मैया और उनके laddu gopal की कि अगर भगवान चाहें, laddu gopal चाहें तो वो किसी भी इंसान को इतना ऊपर उठा सकते हैं और, और अगर वही चाहें तो वो कितने नीचे भी ला सकते हैं उनको। ये पूरी पूरी मतलब सामर्थ्य है, शक्ति है, पूरा अनुभव है लोगों का कि ऐसा भगवान कर सकते हैं और होता भी यही है। इसलिए भगवान के साथ अगर प्रेम बन रखो या रिश्ता बनाओ उनसे तो उनको जीवन भर उनका रिश्ता ज़रूर निभाओ, क्योंकि इंसान तो भूल जाते हैं कि हमने हम मतलब हम कैसे उसमें थे और कहाँ पहुँच गए, लेकिन भगवान कभी नहीं भूलते हैं। तो वो हमारे अच्छे कर्मों का और बुरे कर्मों का ज़रूर फल देते हैं। इसलिए पूरी कोशिश यही करिए कि आपके द्वारा कोई गलतियाँ ना हों और भगवान की सेवा में जो भी मतलब हमारे द्वारा किया गया जो भी कार्य है उसको मतलब हर एक काम को आप भगवान को समर्पित होके करेंगे ना तो आपके वही काम में उन्नति होगी, बढ़ोतरी होगी। और अगर अपने आप को ये समझें कि ये सब कुछ जो भी हो रहा है वो सब मेरे उसमें हो रहा है, तो ये ऐसा भूल के भी ये भूल कभी मत करिएगा। ये सब भगवान की कृपा है और हमारे प्रारब्ध का भी है कि हमारे प्रारब्ध में कुछ ऐसा होता है जो कि हमें बाद में मिलता है और कर्मों के साथ साथ प्रारब्ध भी होता है। और कर्म कैसे बनते हैं, आज के कर्म ही कल का प्रारब्ध होता है और कल का भाग्य होता है। इसलिए हमको मतलब जो प्रेजेंट चल रहा है, जिस हाल में हम हैं, उसमें बहुत अच्छे से रहें, बहुत किसी को ना तो दर्द दें, ना तकलीफ़ दें और ना ही कष्ट दें। ऐसे ही अपने जीवन को भगवान को समर्पित करके और अपना जीवन बहुत अच्छे से चलाएं। तो क्या हुआ कि वो जो मैया थी वो भगवान laddu gopal की बहुत बड़ी भक्त थी, क्योंकि थी तो वो वृंदावन की ही। तो वृंदावन का तो हर एक घर, हर एक गली में हमारे laddu gopal, हमारे कृष्ण कन्हैया मौजूद हैं, वहाँ पे हैं, घर घर में लाला हैं। ऐसे ही हाल वहाँ उन मैया का था। और वो जो मैया थी ना, वो मारवाड़ी थी, वो कोई पंडित नहीं थी, कोई वो नहीं थी, लेकिन उनके मन में laddu gopal के प्रति बड़ा प्रेम था। और वहीं पे एक बहुत बड़ा सा मंदिर था, तो वो रोज़ की अपनी पूजा पाठ करके फिर वहाँ पे चली जाती थी। वहाँ के जो गोस्वामी लोग हैं, जो मंदिर की पूजा पाठ, भगवान की, कृष्ण भगवान की पूजा पाठ करते थे, वो भी उनको, उन मैया को बहुत अच्छे से जानने लगे थे। क्योंकि होता है ना कि जब कोई रोज़ जाएगा मंदिर तो पुजारियों से बड़ा अच्छा संबंध हो जाता है, क्योंकि उनको पता होता है कि ये अम्मा रोज़ आती हैं, ये मैया रोज़ आती हैं, तो वो पुजारी भी जो थे वो भी उनको अच्छे से प्रसाद दे देते थे, उनको अच्छे से मतलब अच्छे से बात कर लेते थे। ये ना हमारे जो शब्द होते हैं यही इंसान को एक अच्छा इंसान बना सकते हैं और ख़राब इंसान बना सकते हैं। इसलिए हमेशा अपने शब्दों का भी विशेष ध्यान रखिए। किसी से भी बोलिए, चाहे ज़्यादा बोलिए या कम बोलिए, लेकिन शब्दों का विशेष ध्यान रखिए। अपने से बड़ों का, छोटों का बड़ा सम्मान करके बोलेंगे तो वही इंसान है। इंसान ना शकल से, सूरत से, पढ़े लिखे होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर आपके व्यवहार अच्छे नहीं हैं, अगर आप में सभ्यता नहीं है। बड़े से बड़े लोग हो जाएं और अगर उनके पास तमीज़ नहीं है बोलने की तो वो कोई मतलब नहीं होता उनके पढ़े लिखे होने का और रईस होने का। तो ऐसे ही हाल उन वहाँ पे था। मैया के साथ बड़े बड़े जो गोस्वामी लोग थे वो बड़े अच्छे से बात करते थे। मैया को भी बहुत अच्छा लगता था और उनका तो रोज़ का रूटीन हो गया था कि अपने घर के laddu gopal की सेवा की और वो मंदिर आ गई ठाकुर जी की यहाँ पे सेवा करने और उनके दर्शन करने। ऐसे उनका चलता रहा। फिर क्या होता है कि laddu gopal की कृपा ही समझिए, उनमें इतनी भक्ति थी अम्मा में, वो मैया में, कि वो हर एक चीज़ में जो करेगा मेरा laddu gopal करेगा, जो हो रहा है मेरा laddu gopal के उससे हो रहा है, ऐसे करके मतलब हर एक चीज़ का श्रेय जो था ना वो अपने भगवान को दे देती थी, अपने laddu gopal को दे देती थी। फिर क्या होता है, धीरे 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 करके इनका व्यापार था, तो इनके हस्बैंड थे, जब तक उनके हस्बैंड थे उन्होंने संभाला, जब बच्चे थोड़ी से बड़े हो गए वो भी हाथ बटाने लगे। फिर इनके हस्बैंड की डेथ हो जाती है, बुजुर्ग हो गए थे, उम्र पाके, ऐसे नहीं कि बीच में ही, अच्छी उम्र पाके उनकी डेथ हो जाती है, भगवान के घर चले जाते हैं। फिर वो जो उनका धंधा पानी था उनको वो बच्चे संभाल लेते हैं। अब उनका व्यापार इतने अच्छे से चलने लगता है कि बच्चों के पास बिल्कुल भी टाइम ही नहीं मिलता कि वो अपनी माँ से बात करें। कि जैसे छोटे थे ना तब ये मैया सिखाई हुई थी, हमेशा भगवान के पास, laddu gopal के पास बैठते थे, उनकी सेवा करते थे। लेकिन जैसे जैसे बड़े होते गए, इनका धंधा बढ़ने लगा, व्यापार अच्छे से चलने लगा, तो इनका जो ध्यान अब हो गया पूरे टाइम पैसे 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 में ही। अब एक दो यहाँ पे मतलब जो इनकी शॉप थी वो बहुत अच्छी चलने लगी। अब ये क्या किए कि यहाँ से उनके कोई रिश्तेदार थे बम्बई में, अब ये वहाँ चले गए, बम्बई चले गए। वहाँ से उन्होंने वहाँ पे भी अपना जो इनका व्यापार था वो बढ़ा लिया। जब वहाँ, यहाँ से भी ज़्यादा अच्छा इनका व्यापार वहाँ पे चलने लगा तो ये सब लोग वहाँ शिफ्ट हो गए। अब वो कुछ दिन के बाद जब मैया दिखी नहीं तो किसी गोस्वामी ने पूछा कि अरे वो मैया आती थी, रोज़ का उनका नियम था, रोज़ आती थी, इस समय कुछ दिन से दिख नहीं रही हैं, कहाँ गई वो मैया, तबीयत तबीयत तो ठीक है ना, ऐसे करके किसी से वो गोस्वामी पूछे। तो किसी ने बताया जो उनके आसपास में रहते होंगे, तो उन्होंने बताया कि हाँ मैया ठीक है, अब उनके बच्चे वहाँ पे व्यापार कर रहे थे तो अच्छा चलने लगा था, तो वो सब लोग वहीं चले गए, यहाँ पे किराए से दे दिए हैं और वहीं शिफ्ट हो गए हैं। ऐसे करके गोस्वामियों को बड़ा वो लगा कि अरे मैया ने तो कुछ बताया भी नहीं और है तो ऐसे चली गई। उनको मतलब थोड़ी सा वै, वैसा लगा कि बिना बताए मैया चली गई। अब क्या होता है, इन मैया की तो आदत थी रोज़ कन्हैया जी के दर्शन करने की, अब उनको वहाँ पे अच्छा ना लगे। अब ये एक दिन कहती हैं अपने बच्चों से कि बेटा ऐसा करो कि मैं अपने उसी वाले घर में मेरा मन कर रहा है रहने का, और यहाँ यहाँ ना तो ऊपर चढ़ जाती, मतलब वो लोग फ्लैट फ्लैट लिए होंगे तो वहाँ पे, क्योंकि बॉम्बे में तो बड़ा वैसा है ना, नीचे का मकान लेना तो बड़ा मुश्किल है, और है तो वो फ्लैट में ही रह रहे थे सब, और इनका जो व्यापार था ये होगा कहीं किसी मार्केट में। अब वो मैया को बिल्कुल अच्छा ना लगे क्योंकि उनकी आदत थी भगवान रोज़ मंदिर जाने की, और अपने laddu gopal तो थे ही, लेकिन उनकी आदत जो मंदिर जाने की थी वो तो अब वहाँ पे मंदिर कहाँ, पता नहीं कहाँ पे मंदिर होगा, वहाँ बिल्कुल जाने नहीं मिल रहा था उनको। अब ये बेचैन होने लगी कि मैं कैसे अपने वृंदावन चले जाऊँ, कन्हैया, वो कन्हैया से कहें कन्हैया तू ही कुछ कर, मुझे वृंदावन जाना है। लेकिन कहाँ कोई ले जाने वाला था। अब यहाँ तो इनका व्यापार दिन दूना रात चौगुना बढ़ने लगा। अब बच्चे जैसे ही वो मैया कहती वो मना कर देते कि कि वहाँ आप नहीं जा सकते वहाँ पे, और है तो यहाँ कौन संभालेगा, ऐसे करके मना कर देते। अब क्या हुआ कि धीरे धीरे अब वो जो मैया थी वो बुज़ुर्ग होने लगी। बुज़ुर्ग होने की वजह से अब उनकी laddu gopal की सेवा भी वो हो गई। अब बहुएँ जो थीं, इनकी दो बहुएँ थीं। अब ये बहुओं से कहती कि बेटा थोड़ी अब laddu gopal की सेवा आप तुम लोग किया करो, मैं सुबह से ए, मतलब नहाना धोना मेरा नहीं हो पाता है, बहुत देर हो जाती है, वो भूखे प्यासे ऐसे बैठे रहते हैं। तो एक दो दिन तो बहुओं ने बहुत अच्छे से करी कि चलो माँ ने बोला है तो कर देते हैं। फिर उनका रोज़ का, अब वो दिन प्रतिदिन बूढ़ी हो रही थी, उनसे नहीं हो पा रहा था, तो अब इनका रोज़ का वो हो गया कि रोज़ सेवा करना है। अब तो ये पीछे हटने लगी, मतलब किसी दिन किसी बहाने से, किसी दिन किसी बहाने से। अब वो मैया इतनी बुजुर्ग थी, इतना तो अनुभव था उनको, इतना तो समझ सकती थी, तो वो समझने लगी कि इन बहुओं का मन नहीं करता है मेरे laddu gopal की सेवा करने का।
एक दिन वो जो मैया थी वो अपने बच्चों को बुलाती हैं कि बेटा मेरा लाला ना कभी कभी ऐसा होता है कि भूखा भी रह जाता है, तो ऐसा मैं करती हूँ कि तुम लोगों से अगर हो सके सेवा तो बता दो, अगर नहीं हो सकती है सेवा तो मैं जहाँ पे अपन लोग रहते थे वो मंदिर था, वहाँ मैं गोस्वामियों को वो सेवा तो करते ही हैं अपने कन्हैया की, तो मेरे laddu gopal की भी कर देंगे। तो अगर तुम लोग चाहो तो कर सकते हो, अब बता दो मुझे, नहीं तो मैं उनको दे दूँगी, क्योंकि मुझे रोज़ रोज़ का अच्छा नहीं लगता कि मैं अपनी बहुओं से बोलूँ और वो बिना मन के करें, ऐसे करके। तो जो बहुएं थीं वो जल्दी से कह देती हाँ मैं, हाँ अम्मा जी, हाँ माँ जी दे दीजिए आप, सही कह रही हैं आप, हो नहीं पाता है, हम लोग अपने काम में लगे रहते हैं। इतनी खुश हो जाती हैं देने के नाम से कि चलो, वो क्या समझ रही थी कि एक बलाए टले हमारे, मतलब हमको एक और काम मिल जाता है, अम्मा जी बोल देती हैं कि ये करो laddu gopal. और वो ये नहीं समझ रही थी कि इतना जो व्यापार इनका बढ़ रहा है, सब कुछ हो रहा है, उन्नति हो रही है, ये कहीं ना कहीं laddu gopal की कृपा से ही है। हमें ना कभी ये नहीं भूलना चाहिए कि हम अगर अ, मतलब हमारे परिवार में, हमारे घर में अगर उन्नति हो रही है, कुछ हो रहा है, तो हमेशा बड़ों के आशीर्वाद और ईश्वर की कृपा, भगवान की कृपा से ही ये सब कुछ होता है। हम में इतनी सामर्थ्य नहीं है कि हम कुछ कर सकें, इसलिए हर पल अपने भगवान का, अपने इष्ट का धन्यवाद देना चाहिए। लेकिन ये सब चीज़ वही समझ सकता है जिसके ऊपर भगवान की कृपा होती है और भगवान से लगाव होता है। तो वो बहुएं कहाँ समझने वाली थी, वो तो कभी मतलब अपने खुद से कभी स्नान भी न कराती भगवान का, न कभी जल चढ़ाती, कुछ ऐसा था ही नहीं, उनके प्रति लगाव था ही नहीं, तो वो करती कैसे। अब वो मैया समझने लगी थी, तो वो एक दिन कहती हैं कि बेटा मुझे ना वृंदावन भेज दे थोड़ी एक बार, फिर मैं नहीं कहूँगी, लेकिन एक बार भेज दे मुझे, मुझे ऐसे अपने laddu gopal देखे नहीं जाते कि मैं पूरे पूरे दिन मतलब इतनी इतनी देर हो जाए और मेरे laddu gopal बिना कुछ खाए हुए, मेरा तो चल जाएगा, मुझे कोई वो नहीं है, लेकिन मेरा लड्डू ऐसे बैठा रह जाता है ना बेटा, मुझे वो बर्दाश्त नहीं होता, मुझे वो देखा नहीं जाता है। और मैं क्या रोज़ रोज़ बहुओं से कहूँ कि तुम ये कर दो, तुम ये कर दो, ये बोलने वाली बात थोड़ी होती है। ऐसे कह के वो बच्चों के सामने बहुत दुखी हो जाती हैं और कहती हैं कि ये जो सब कुछ है ना, ये कभी मत भूलना कि ये तुम लोग अपने उससे कर रहे हो, ये सब कुछ कृपा जो है laddu gopal की है। तो ये जैसी सुनते हैं वो बच्चे, वो बड़े वो हो जाते हैं, उनको लगता है कि माँ क्या आप हर बात पे laddu gopal laddu gopal करते रहते हैं, हम लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं उसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है, ऐसा नहीं है कि laddu gopal ही कर रहे हैं। ऐसे जब सुनती हैं तो वो मैया जो हैं और दुखी हो जाती हैं कि देखो बहुएं तो बहुएं, मेरे बच्चों को भी ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है कि ये सब कुछ उनकी कृपा से हो रहा है।
और है तो फिर ये जो बच्चे होते हैं वो उनका मतलब उनको वृंदावन भेज देते हैं कुछ दिन के लिए और वो अपने साथ में laddu gopal लेके आती हैं अपने घर के वर्षों से पूजे दिए तो नहीं जा रहे थे उनसे, उनको तो ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं अपने प्राण निकाल के दे रही हूँ, लेकिन मजबूर थी वो। उनको ये मतलब ये बड़ा खलता था कि मेरे laddu gopal इतनी देर देर तक खाना बिना खाए पिए ऐसे बैठ, जब उनका मतलब उनके हाथ पैर चलते थे, जब अंकल जी थे तब वो दोनों मिलके बहुत अच्छे से सेवा करते थे। सुबह का भोग, फिर थोड़ी देर से भोग, फिर कहीं कुछ कहीं कुछ। अंकल जी भी जो थे वो भी बहुत ध्यान देते थे इनकी laddu gopal का, कहीं कुछ ले आए बजे, क्योंकि वृंदावन में तो खाने की तो पूछिए मत, कहीं रबड़ी मिल रही है, कहीं माखन मिश्री, कहीं कुछ, मतलब इतने मेवा मिष्ठान वहाँ पे मिलते हैं ना कि अब वो वृंदावन ही है, धाम ही है भगवान का, laddu gopal का, बांके बिहारी का, तो वहाँ क्या ना मिलेगा। और वो खाने वाले थे हमारे laddu gopal, लेकिन अब इन बहुओं के चक्कर में, बच्चों के चक्कर में उनको कुछ मिल नहीं पा रहा था। तो ये चीज़ उनको बड़ा दुखती थी और बड़ा बुरा लगता था कि मेरे laddu gopal कैसे मैं रखती थी और आज उनकी स्थिति कैसी हो गई है कि मेरे laddu gopal भूखे रह जाते हैं। वृंदावन आके फिर वो उसी मंदिर में जाती हैं जहाँ पे वो हमेशा जाया करती हैं और फिर उन्हीं गोस्वामियों से मिलती हैं और फिर वो बड़े उससे पूछते हैं, जो वहाँ के पुजारी गोस्वामी जी होते हैं वो पूछते हैं कि अम्मा आप कहाँ चली गई थी मैया, इतने दिन से आप आई नहीं, हमने पूछा भी सबसे। तो फिर वो बताने लगी कि अरे बेटा वहाँ चले गए थे बॉम्बे, अब सब बच्चे रहने लगे हैं तो वहीं उनके साथ में। लेकिन ऐसे बताते बताते बड़ी दुखी हो गई कि बेटा मेरा वहाँ मन नहीं लगता है बिल्कुल, मतलब मुझे इतनी याद आती है कन्हैया की कि ऐसा लगता है कि मैं यहीं रहूँ, लेकिन मजबूर हूँ, बच्चों के साथ रहना पड़ रहा है। मैं यहाँ अकेले भी बच्चे मुझे रह रहने नहीं दे रहे हैं, लेकिन मुझे बहुत याद आती है, मेरा बिल्कुल मन नहीं करता जाने का और मैं आपको एक चीज़ देने आई हूँ। तो वो कहते हैं कि क्या? तो वो कहते हैं कि ये समझो कि मैं अपना कलेजा ही आप लोगों को दे रही हूँ। वो बड़े वो हो जाते हैं, बोले कि मैया ऐसा क्या दे रही हो आप हमें, हमें नहीं चाहिए, भगवान की कृपा से सब कुछ है हमारे पास, और है तो ऐसा क्या आप देने वाली हो और इतनी दुखी क्यों हो? तो फिर बाद में वो अपने उससे laddu gopal को निकालती हैं और कहती हैं कि ये मैं आपको सौंप रही हूँ, और बहुत रोती हैं, फूट फूट के ऐसे रोने लगती हैं। तो फिर वो जो गोस्वामी होते हैं वो चुप कराते हैं और कहते हैं मैया रो नहीं, क्या बात है। फिर वो बताती हैं और कहती हैं कि आप कन्हैया जी की यहाँ सेवा करते हैं तो आप मेरे laddu gopal की भी सेवा करना, वैसे ही भोग लगाना, वैसे ही सब कुछ करना। तो वो कहते हैं कि मैया आप बिल्कुल निष्फिक्र रहो, आ, हम आपके laddu gopal की भी वैसे ही सेवा करेंगे जैसे इनकी ही करते हैं। तो ऐसे कह के वो निश्चिंत हो जाती है मैया और फिर घर आ जाती है, मतलब कुछ दिन रह के अपने घर में और यहाँ पे आ जाती है। लेकिन laddu gopal से वो इतना प्यार करती थी कि उनके बिना उनका रहना मुश्किल हो जाता है। और कुछ दिन के बाद वो जो मैया है वो स्वर्गवासी हो जाती है, उनकी डेथ हो जाती है। और फिर क्या होता है कि कुछ दिन के बाद वो बच्चे आते हैं उन्हीं से मिलने, गोस्वामी जी से, मतलब वो अपने घर आए हुए थे तो वहाँ जाते हैं जहाँ ये मैया जाती थी। तो फिर वो पूछते हैं कि अरे आप अकेले आए, मैया को लेके नहीं आए? तो फिर वो बताते हैं कि मैया अब नहीं रही, वो स्वर्गवासी हो गई हैं, ऐसे कह के। तो वो गोस्वामी भी बड़े दुखी होते हैं और कहते हैं कि अब आप, तो वो मतलब बताने लगते हैं कि अब हम यहीं रहेंगे। तो पूछते हैं कि क्यों, आपका तो वहाँ बहुत अच्छे से चल रहा था व्यापार। तो वो बोलते हैं कि नहीं, पता नहीं क्या हुआ, जब से हमारी अम्मा ख़त्म हुई हैं, laddu gopal नहीं है, पता नहीं किस वजह से, और हमारा पूरा एकदम से जो इतना अच्छा व्यापार चल रहा था वो पूरा व्यापार ख़त्म हो गया और हम जो इतनी अच्छी पोजीशन में थे आज हम रोड में आ गए हैं। हमें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि हमारे साथ ऐसा क्या हुआ, क्या हमने ऐसी गलती की। वैसे ही कर रहे थे जैसे इतने दिनों से कर रहे थे, लेकिन कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। और है तो फिर वह ये कहते हैं, गोस्वामी जी समझाते हैं कि ये कुछ ये जो इतने दिनों से आप ही मैया जो ये सेवा कर रही थी ना laddu gopal से, आप इस बात को मानो या ना मानो, ये सब कृपा उनकी थी, laddu gopal की कृपा थी। तो फिर वो जो बच्चे होते हैं वो भी दुखी हो जाते हैं, वो कहते हैं कि हाँ सही कह रहे हैं आप, और हमारी माँ भी हमसे यही चीज़ कहा करती थी, तब हम समझे नहीं थे। और फिर बाद में अपने laddu gopal को वो लेते हैं और माफ़ी मांगते हैं और फिर laddu gopal को अपने घर लेके जाते हैं। तो ऐसे होते हैं हमारे laddu gopal की कृपा कि वो चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं laddu gopal. इसलिए उनके साथ बहुत अच्छे से रहिए, कोई रिश्ता बना के रखिए, कोई संबंध बना के रहिए और ये सोचिए जो भी हो रहा है सब उनकी कृपा से हो रहा है। फिर बाद में क्या होता है कि वो बच्चे भी इस बात को स्वीकार कर लेते हैं कि हाँ laddu gopal की कृपा से ही और उनकी मतलब उनकी नाराज़गी से ही ये सब कुछ हुआ। तो फिर बाद में वो भी अपनी माँ की तरह ही laddu gopal की सेवा करने लगते हैं। फिर उनकी कृपा से धीरे धीरे उनका जो व्यापार है वो अच्छा चलने लगता है और फिर से उनकी वही स्थिति हो जाती है, अच्छे से व्यापार उनका संभल जाता है। तो ऐसे हैं हमारे laddu gopal. तो laddu gopal हमेशा सबके ऊपर अपनी कृपा करते हैं और वो बीच बीच में ये सब चीज़ें ऐसे बताते रहते हैं कि जिसमें कि इंसान जो है ना वो अपने मद में न रहे, अपने घमंड में न रहे, उनको एहसास कराने के लिए, मार्गदर्शन दिखाने के लिए ऐसी घटनाएं वो करते रहते हैं। तो ये थी आज की सत्य लीला कथा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट satya ghatna के साथ। जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much full watch करने के लिए। राधे।